दोस्तों, ये है Blaupunkt का tower speakers. चलिए इसे चेक करते हैं। ये है इसकी बॉक्स पैकिंग। वैसे ये मिनी साइज़ का tower speaker है। ये 6.5 इंचेस के इनबिल्ट सुपर वूफर के साथ में आता है। 3 इंचेस के मिड स्पीकर्स दिया हुआ है। दो ट्विटर्स हैं, टच कंट्रोल पैनल के साथ में आता है, karaoke एनेबल्ड है, वुडन कैबिनेट और रिमोट कंट्रोल भी दिया हुआ है। इस स्पीकर को आप एच डी एम आई आर्क और Bluetooth के ज़रिए भी यूज़ कर पाएंगे, प्लस ऑक्सिन का भी ऑप्शन दिया हुआ है। अगर आप ये प्रोडक्ट खरीदना चाहते हैं या फिर Blaupunkt के और भी स्पीकर्स खरीदना चाहते हैं, व्यू प्रोडक्ट करके लिंक है स्क्रीन के ऊपर आपको दिख जाएगा, उसे टैप कीजिए और वहाँ से आप Blaupunkt के स्पीकर्स खरीद पाएंगे। चलिए इसकी अनबॉक्सिंग करते हैं, देखते रहिए। तो बॉक्स के अंदर आपको ये दो स्पीकर्स मिलने वाले हैं। लुक वाइज इनकी जो क्वालिटी है एकदम बढ़िया है। इनके अलावा ये बॉक्स भी है और इस बॉक्स के अंदर ये वायर्ड माइक्रोफोन भी दिया हुआ है। यहाँ पर आपको एक्सएलआर केबल अटैच करना है। वैसे एक्सएलआर केबल भी बॉक्स के अंदर दिया हुआ है। और इस प्लास्टिक के अंदर ये है कुछ केबल्स, कुछ बुकलेट्स, पावर कॉर्ड और ये रिमोट दिया हुआ है। ये जो स्पीकर है इसकी जो बॉडी है ये वुड की बनी हुई है। सामने से ये ऐसा दिखता है और साइड से ये ऐसा दिखता है और बैक साइड से ये दोनों स्पीकर्स ऐसे दिखते हैं। इसके साथ में ये अटैच्ड केबल है। इस केबल को आपको यहाँ पर प्लग इन करना है, रेड एंड जो वाइट है उसे यहाँ पर प्लग इन करना है। अब ये जो स्पीकर है ये इसके साथ में मेन यूनिट के साथ में कनेक्ट हो चुका है। पावर कॉर्ड को आपको यहाँ पे डालना है और ऑन ऑफ के लिए बटन दिया हुआ है। वायर्ड माइक्रोफोन आपको यहाँ पे कनेक्ट करना है। यूएसबी पोर्ट भी दिया हुआ है। अगर आपके पास कोई पेन ड्राइव है जिसमें गाने हैं आप यहाँ पे डाल सकते हैं और उसका जो कंटेंट है प्ले कर पाएंगे। और ये कुछ और कनेक्टिविटी ऑप्शंस है। एच डी एम आई आर्क, आपका जो टीवी है उसका जो आउटपुट है आप यहाँ पर कनेक्ट कर सकते हैं एच डी एम आई आर्क के ज़रिए। Aux in, F M antenna, A V ports और ऑप्टिकल पोर्ट भी दिया हुआ है। स्पीकर के ऊपर ये देखिए यहाँ पर टच सेंसिटिव बटन्स दिया हुआ है। इन्हें यूज़ करके आप जो मीडिया है उसे प्ले कर सकते हैं, प्लस जो मोड्स है उसमें भी स्विच कर पाएंगे। ये लीजिए, स्पीकर को मैंने पावर के साथ में कनेक्ट कर दिया है और यहाँ पे जो बटन है इसे प्रेस करके आप जो मोड है उसे चेंज कर सकते हैं। ये देखिए अब ये एफएम मोड में आ गया है। तो मैंने जो स्पीकर है इसे मेरा जो स्मार्टफोन है इसके साथ में कनेक्ट कर दिया है Bluetooth के ज़रिए और अब मैं इस पर कोई ऑडियो प्ले कर रहा हूँ। ये सुनिए। वैसे इसके ऊपर जो टच सेंसिटिव बटन्स दिया हुआ है उस पर आपको इंडिकेशन तो नहीं मिलता है, लेकिन यहाँ पे देखिए बहुत ही बढ़िया तरीके से इंडिकेशन मिलता है कि फ़िलहाल ये Bluetooth के ज़रिए कनेक्टेड है। अगर आप इसे एचडीएमआई के ज़रिए कनेक्ट करेंगे तो यहाँ पर आपको एचडीएमआई का ऑप्शन दिखेगा। जहाँ तक इसकी क्वालिटी का सवाल है, काफ़ी अच्छी है। ये देखिए नाइन पे रखा हुआ है वॉल्यूम और मैं मेरा जो फेवरेट सॉन्ग है वो प्ले करता हूँ।
I came from the mud. There's dirt on my hands. Strong like a tree.
There's roots where I stand. Oh, I've been running from the law. Hope they won't shoot me down soon. Facing on a sleepless night. Try to catch me howling at the moon.
जो बेस और ट्रेबल है, आप ये जो रिमोट है इसे यूज़ करके एडजस्ट कर सकते हैं। EQ का भी ऑप्शन दिया हुआ है। अगर आपको इसे एज अ karaoke की तरह यूज़ करना है तो ये जो माइक्रोफोन है, वायर्ड माइक्रोफोन, इसे आप ये जो XLR cable है इसे यूज़ करके कनेक्ट कर सकते हैं। इसे मुझे पीछे कनेक्ट करना है और यहाँ पर भी ऑन ऑफ का स्विच दिया हुआ है, ये देखिए। चलिए जो माइक्रोफोन है इसे मैं यहाँ पर पीछे कनेक्ट करता हूँ। अब मैंने जो माइक्रोफोन है इसे कनेक्ट कर दिया है। अब जो माइक्रोफोन है इसे मैंने ऑन कर दिया है। Hello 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 hello. तो ये देखिए, ये इस प्रकार से काम करता है। तो अगर आपको इसके साथ में गाना गाना है karaoke सिस्टम के ज़रिए तो वो भी आप कर सकते हैं, या, या फिर अगर आपको इसे प्रेजेंटेशन में यूज़ करना है, मे बी एक छोटी मोटी पार्टी है, तो वहाँ पर भी आप इस प्रकार के जो स्पीकर है प्लस जो माइक्रोफोन है इसे यूज़ कर पाएंगे। तो ये है Blaupunkt के tower speakers TS120। ये 120 वाट RMS output के साथ में आते हैं। 24 इंचेस टॉल है, 360 डिग्रीज साउंड प्रोवाइड करते हैं। अगर मैं इसे रेटिंग दूं तो मैं इसे 4.2 आउट ऑफ 5 की रेटिंग दूंगा। अगर आप खास करके tower speakers खरीदना चाहते हैं तो ये एक काफ़ी बढ़िया ऑप्शन हो सकता है। इसका जो प्राइसिंग है ये है तकरीबन 9500 रुपीज़ के आसपास। लिंक मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, देखते रहिए।